जी स्टूडेंट्स, हम आज टेंथ क्लास का सिक्सटीन चैप्टर का Ohm's Law पढ़ेंगे। Ohm's Law आपको मालूम है, जब भी हम कोई लॉ पढ़ते हैं तो हम पहले इक्वेशन देखते हैं और हमें ये पता होना चाहिए कि इसमें से कौन सी चीज़ किसे ज़ाहिर करती है। आई जो है वो देखिए, ये लिखा आई क्या है, करंट, आई करंट है, और वी पोटेंशियल डिफरेंस है। देखिए ये लिखा पोटेंशियल डिफरेंस, ये क्या है, वी पोटेंशियल डिफरेंस है। कहाँ पर होता है पोटेंशियल डिफरेंस? हमेशा to end of the conductor, conductor के एंड पर होता है पोटेंशियल डिफरेंस। हमें ये बात याद रखनी है। अब यहाँ आप बड़े इजीली ये बयान कर सकते हैं और आप बहुत पहले से ये जानते हैं, I is directly proportional to V, means I क्या है, I current है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वी के है। अब हमें इनकी वर्डिंग यूज़ करनी है, करंट कहाँ से गुजरेगा? यकीनन करंट के गुजरेगा कंडक्टर में से। कंडक्टर क्या है? हर वो चीज़ जिसमें से बिजली गुजर सकती है वो कंडक्टर है। आपके घर में जो भी बिजली की चीज़ है और उसमें से करंट गुजर रहा है वो सब क्या है, वो कंडक्टर हैं। तो अब हम क्या कहेंगे इसमें, हमें ये कहना है कि current passing through, current passing through from the conductor is directly proportional to the potential difference. Current passing through from the conductor is directly proportional to the potential difference and the physical condition of conductor kept constant. Means physical condition जो है वो कांस्टेंट रहेंगी, उसमें कोई चेंजिंग नहीं आएगी। फिजिकल कंडीशन में क्या आ जाता है, टेम्परेचर आ जाता है, उसका ये आ जाएगा कि डायमीटर कितना है उसका, उसकी थिकनेस कितनी है, मेटल कौन सा है, ये सब चीज़ें, उसमें प्रेशर कितना है, ये सब चीज़ें क्या आ जाती हैं, ये सब फिजिकल कंडीशन में आ जाती हैं। ये चीज़ें सब कांस्टेंट होनी चाहिए। ये हमारे पास इसी हिसाब से देखें, ये ये इसकी डेफिनेशन है, ये आप लिख लीजिएगा डेफिनेशन, इसे आराम से यूँ लिख लीजिएगा आप देख देख के। तभी ये हमने यहाँ इसको थोड़ा सा ऐसा कर देते हैं कि आपको डेफिनेशन तकरीबन ये पूरी नज़र आए, ताकि आप इजीली इसको लिख सकें और क्लियर नज़र आए। देखिए, the current passing through the conductor is directly proportional to potential difference provide all other physical conditions of the conductor are kept constant. जो बात आपको बताई मैथमेटिकली ये आपके सामने लिखा है। अब हमें यहाँ सिर्फ ऊपर ये वाली बात बताई है कि वी क्या है, पोटेंशियल डिफरेंस, आई क्या है, करंट है। नाउ आप ये बात जानते हैं कि ये जो हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है, मीन्स प्रोपोर्शनैलिटी है, जब इसे रिमूव करेंगे तो इसको हटाने से दो चीज़ें आएंगी, इक्वल और कांस्टेंट। कांस्टेंट साइंटिस्ट अपना खुद यूज़ करता है, तो हम क्या कहेंगे, V is equal I R and now here R is the constant.
And R denotes the resistance of conductor, यानी रुकावट कंडक्टर की। कंडक्टर की रुकावट या रेजिस्टेंस का मायना क्या होता है कि आपके घर में हर वो चीज़ जो कम करंट ले रही है, जिसमें से कम बिजली गुजर रही है और वो अपना पूरा काम कर रही है, तो समझे उसकी रेजिस्टेंस ज़्यादा है, यानी उसकी रुकावट ज़्यादा है, तभी उसमें से इलेक्ट्रिक कम गुजर रही है। एक सौ वाट का बल्ब है और एक ज़ीरो वाट का बल्ब है। सौ वाट का बल्ब है, उसमें से तो सौ वाट गुजर रहे हैं ना, ज़ीरो वाट में से वो रोशनी दे रहा है लेकिन कोई वाट नहीं गुजर रहे। इसका मतलब रेजिस्टेंस किसकी ज़्यादा है? ज़ीरो वाट वाले की रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, वो करंट को गुजरना ही नहीं दे रहा, लेकिन फिर भी वो अपना काम कर रहा है। तो हमें इन बातों को देखना है, ठीक है। तो अब हमें ये बताया हमने, हमने रिटर्न में लिखा कि V is equal I R, और ये प्रूफ करने को भी आता है, ये थोड़ा सा देते हैं और इतना थोड़ा सा इसको प्रूफ करना होता है, बस इतना ज़्यादा नहीं करना होता है। ये आता है, एग्जाम में भी आता है। यहाँ हमने आपको बता दिया कि directly proportional means directly if the current is increases then potential difference will be also increases, current is decreases then the potential difference is also decreases. ये देखें, if I increase then V is also increases. If यहाँ आप लिख लीजिएगा, इफ दूसरा क्या रह गया, I is decreases, increase increase का लिखा, अब हम डिक्रीज का लिखेंगे। If I decreases then V is also decreases. एक मरतबा इंक्रीजेस इंक्रीजेस, दूसरी मरतबा decreases decreases. It means the directly proportion, both are the vice versa to each other, दोनों एक दूसरे के साथ एक जैसे हैं। Where R is a constant known as the resistance of the conductor. Now unit of resistance, देखिए यूनिट निकालने का तरीका क्या है कि उनके ही यूनिट लिखे जाएंगे और अपने आप ही बन जाएंगे। यूनिट देखें, वी लिखा, V equal I R, V equal क्या होगा, I R main, ये देखें V equal I R. अब इस फार्मूले को अगर हम ऐसा लिखते हैं ट्रायंगल बना के वी आई आर, तो आप देखें फार्मूला डायरेक्ट बन रहा है, V is equal I R, I is equal V oblique R, I is equal V oblique R, देखिए ऑब्लिक आ गया बीच में, R is equal V oblique I. ये तीन फार्मूले बन रहे हैं, तीनों आप नोट कर लीजिएगा, ये तीनों में से प्रॉब्लम्स में ही यूज़ होंगे और अच्छे से नहीं करेंगी तो प्रॉब्लम्स आपको नहीं आएंगे। अब वी की जगह क्या लिख दिया, वी होता है वोल्ट या वोल्टेज, आई क्या होता है, I current है, वी है क्या, पोटेंशियल डिफरेंस, आई है क्या, करंट, लेकिन ये क्या है, ये उनके यूनिट्स हैं। ऐसा यूनिट क्या है, वी का ऐसा यूनिट क्या है, वोल्ट, खुद पोटेंशियल डिफरेंस है, ये हमने यहाँ मेंशन कर दिया है, और इसका यूनिट क्या है, वोल्ट, क्योंकि हम यूनिट पढ़ रहे हैं, ये हम यूनिट पढ़ रहे हैं तो हम यूनिट बताएंगे। करंट का यूनिट क्या है, एम्पियर। अब इन दोनों को जब देखा जाए तो वोल्ट पर एम्पियर बन रहा है, जिसे के नाम चेंज करके ओम ने इसका नाम ओम रख दिया है। तो ये क्या हम क्या कहेंगे, रेजिस्टेंस का यूनिट ओम है। अब आपने क्या याद रखना है, रेजिस्टेंस का यूनिट ओम है, पोटेंशियल डिफरेंस का यूनिट वोल्ट है और आई यानी करंट का यूनिट एम्पियर है। करंट का यूनिट एम्पियर, ये वोल्ट और ये ओम है, ठीक है, ये आपने याद रखना है। पोटेंशियल डिफरेंस को जाहिर भी वी से करते हैं और उसका यूनिट भी वोल्ट है, जबकि करंट को जाहिर आई से करते हैं, डिनोटेड बाय आई, लेकिन उसका यूनिट एम्पियर है। रेजिस्टेंस को आर से जाहिर करते हैं लेकिन उसका यूनिट ओम है। यहाँ आपको बताया गया the unit of resistance is ohm which is represented by that's means omega. इस साइन का क्या नाम है, omega. Now ohm, definition of one ohm. देखिए वन ओम का मीन्स हम क्या लगाएंगे, वन वन। इसमें ये कहा जाएगा one ampere current pass through from the conductor and the potential difference is one volt, then the resistance is one R. Ohm क्या होगा हमारे पास, आर ओम है ना, तो इसी में ये वन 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 लगेगा और अपने आप ये बन जाएगी। अब देखें one ampere current passes through, ये देखें अब वही बात आ गई, one ampere current passes through a conductor when potential difference across the end is one volt. देखिए ये भी क्या है, वही बात है, वन वोल्ट है, one volt, then the resistance of that conductor is one ohm. बस आपने हर एक के यूनिट में ये बात याद रखनी है। पूरी फिजिक्स में आप कहीं भी जाती हैं, जब यूनिट आपसे पूछा जाता है आप फार्मूला लिखा करें, फार्मूला लिख के वहाँ पर उसके यूनिट लिखें और वन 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 लगा दें और उसको रिटर्न में लिख दें तो अपने आप ही उसका यूनिट बन जाएगा। ये यूनिट हमेशा हर एक का ऐसा ही होता है, लेकिन क्योंकि पीछे उन्होंने आपसे ना पूछा ना बताया तो इसलिए हमने भी जिक्र नहीं किया था। इसके बाद है ये ओम की डेफिनेशन हो गई। ओम की डेफिनेशन के बाद क्या है, इसमें इसके आपको ये यूनिट्स बता रखे हैं, डिफरेंट यूनिट्स। देखिए क्या है, मेगा ओम, मेगा क्या बड़ा होता है तो इसलिए पॉजिटिव की पावर है, यानी मेगा मीन्स क्या है, ज़ीरो इस तरफ को, सिक्स ज़ीरो इस तरफ को चलेंगे। तो मेगा में देखें टेन पावर क्या है, सिक्स है। इसमें आपको बात ही ये याद रखनी है, मेगा प्लस के हैं और ये क्या है हमारे पास किलो, ये भी प्लस का होता है, मेगा भी प्लस का है, किलो भी प्लस का है। जबकि देखें ये क्या, ये मिली है, ये माइनस का है, और ये क्या है, ये माइक्रो, माइक्रो ये साइन आपने पढ़े हैं शुरू में, आपको मालूम है, हमने आपको पढ़ा है। तो ये क्या है, micro ohm, milli ohm, kilo ohm, mega ohm. अब आपको ये पता है जो बड़े यूनिट होते हैं ना उनमें पावर प्लस की होती है, तो ये दो बड़े यूनिट हैं और ये दो क्या है, ये छोटे यूनिट हैं, इनमें पावर माइनस की है। तो आपने माइनस प्लस की पावर इनके यूनिट याद रखने हैं, आपको प्रॉब्लम्स में यूनिट चेंज करने पड़ेंगे तब आप प्रॉब्लम्स कर पाएंगी। इसके बाद है इलेक्ट्रिक सर्किट। सर्किट क्या है, जैसे हमारा गुजरने का रास्ता सड़क, क्योंकि हम सड़क से गुजरते हैं और इलेक्ट्रॉन सर्किट से गुजरते हैं, तो इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होगा? Flow of electron, path of the flow of electron, ठीक है, पाथ है, एक रास्ता है जहाँ से इलेक्ट्रॉन गुजरते हैं। लेकिन सर्किट हमारे घर का कैसा है? ऐसे नहीं है कि खुली तार में बिजली गुजरती हुई नज़र आ रही है, ऐसा नहीं, वो क्लोज सिस्टम है, यानी कि एक क्लोज सिस्टम राउंडेड एक वायर होती है जिसके अंदर से गुजरती हैं। तो देखिए हमने यहाँ आपको हाईलाइट करके बताया है close path through electric current flow, main बात यह है close path from where electric current flow. Now any closed path through which an electric current can flow is called the electric circuit. Main पूरी बात ये होगी। इसके बाद है if there is a break in the circuit no current can pass through it, such circuit is called open circuit. देखिए जिस सर्किट में से करंट अगर कंटिन्यू गुजर रहा है और उसको ब्रेक कर दिया जाए, आपके घर में फ़ैन है, कोई भी इलेक्ट्रिक की चीज़ है, जब आप उसका स्विच ऑन करती हैं तो वो ऑन हो जाता है, स्विच ऑफ करती हैं तो वो ऑफ हो जाता है, क्योंकि आप उसके सर्किट को तोड़ देती हैं, ब्रेक कर देती हैं सर्किट को। तो ऐसा क्या कहलाएगा हमारे पास सर्किट? ऐसा सर्किट हमारे पास ओपन सर्किट कहलाएगा। इसके बाद है combination of resistance. Combination of resistance means क्या है कि किस तरीके से आपने लाइटें देखी होंगी ना कि जैसे एक तो कोई फंक्शन होता है या ईद मिलादुन्नबी होता है तो लाइटें लगी होती हैं, जिसमें एक लाइटें तो कंटिन्यू जल ही रही हैं और एक लाइटें ऐसी हैं जो जल रही हैं और बुझ रही हैं, बार बार ये चल रहा है काम, जलना बुझना। तो ये दो किस्म की हमारे पास यहाँ रेजिस्टेंस बता रखी है कॉम्बिनेशन में। इसमें क्या कॉम्बिनेशन मीन्स टू टाइप की रेजिस्टेंस होगी, एक होगी series combination and other is the parallel combination. Now these are most important, ये पता है इतना इम्पोर्टेंट है कि पेपर में मस्ट आता है ये लास्ट में। इसके बाद रेजिस्टेंस इन सीरीज मीन्स हमें फिर ये पढ़नी है series combination and the parallel combination. लेकिन आपको इसके लिए एक बात याद रखनी है, देखिए याद ये रखना है, आप प्रॉब्लम भी बहुत अच्छे से कर पाएंगे अगर आप ये वाली बात याद रखेंगे। अकॉर्डिंग टू Ohm's Law हम जानते हैं कि V is equal I R, यानी तीन ही चीज़ें हैं, वी है, आई है और आर है। आप समझ लें इसमें वी दे रखा है आपको और आई दे रखा है, सॉरी we दे रखा है और आर दे रखा है, आई नहीं दिया, नहीं दिया मीन्स क्या, ओनली वन वैल्यू, इसकी ओनली वन वैल्यू। इस बात को याद रखेंगी तो आप प्रॉब्लम कर पाएंगी, वरना आपको प्रॉब्लम में समझ नहीं आएगा आपको क्या करना है। आपको ये बात याद रखनी है कि आपके पास ये वाला जो सर्किट है हमारे पास, ये कौन सा कहलाएगा, ये सीरीज़ है। सीरीज़ देखिए कंटिन्यू चल रहा है ना, कंटिन्यू, ये सीरीज़ है एक के बाद एक। इसमें आप देखें आर इसमें भी है और आप ये देखें कि हमारे पास ये जो पैरेलल है आर इसमें भी, R one R two R three.
इसमें भी देखें R one R two R three, ये आपने याद रखना है। आर आर दोनों में हो गया। अब आप सीरीज़ में याद रख लें कि पोटेंशियल डिफरेंस दे रखा है और आप ये याद रखें कि पैरेलल में आई दे रखा है, ये रहा आई दे रखा है। अब इसमें कौन सी चीज़ गुम है? आप देखें V is equal I R, हमने वी को क्रॉस किया हुआ है, इसमें वी जो है वो नहीं दे रखा है, एक ही दिया होगा और हम उसी को यूज़ करेंगे, जबकि बाकी को हम इकट्ठा करेंगे। बाकी देखिए हम कैसे करेंगे इकट्ठा। बाकी हमारे पास ये है कि इसमें वी भी हमें अलग-अलग मालूम करना है, आर भी हमें अलग-अलग मालूम करना है, अलग-अलग मालूम करना है। इसमें ये दो चीज़ें हमें मालूम करनी पड़ेंगी। बाद में इसको तो हमें आर को तो हर एक में कंबाइन करना ही करना है, इसका हमें यूनियन मालूम करना है, यहाँ भी हमें इसका यूनियन मालूम करना है, हमें कंबाइन करना ही करना है। वी हमें दी हुई एक वैल्यू होगी, बाकी आर आई है वो अलग-अलग मालूम करना है। यहाँ पर क्या मालूम करना है, यहाँ पर क्या है, वी अलग-अलग मालूम करना है, अलग-अलग मीन्स अलग-अलग, ऐसे ऐसे देखें वी बराबर I R, V equal I R, V one R one, V two R two, V three R three. देखिए अलग अलग मालूम हो गया। अब जब अलग-अलग जो चीज़ मालूम होगी ना, ये बात याद रखें, उनके जो आंसर आएंगे उन्हें हमें इकट्ठा ज़रूर करना है। ये देखिए इस फार्मूले से हमने इकट्ठा किया। ये बातें आपको याद रखनी है, ठीक है, इसलिए ये हम कल पढ़ेंगे, लेकिन हम ये बातें आपको बता रहे हैं, आपने याद रखनी है कि फिगर में कौन सी दो चीज़ें थीं। आप बताएंगे कि फिगर में कौन सी दो चीज़ें थी, आप कहेंगे आर और वी था, और फिर उसके बाद सेपरेट हम किस किस की वैल्यू मालूम करेंगे, तो आप कहें कि आर को तो हम इकट्ठा कर देंगे, यानी R one R two R three plus करेंगे और वो आर के बराबर हो जाएगा, लेकिन हम वी को सेपरेट मालूम करेंगे, सेपरेट मालूम करने के बाद तीनों को हम इकट्ठा करेंगे। इसी तरीके से यहाँ पर हम क्या करेंगे, यहाँ वी ए की वैल्यू दी होगी उन्होंने क्वेश्चन में, हम वही यूज़ करेंगे, वो खुद दे देंगे। इसके बाद क्या है हमारे पास, इन दो वैल्यू में से आर तो हमने बताया कि इसमें भी है, उसको भी हम इकट्ठा करेंगे, लेकिन इसका आर ऑब्लिक में होगा, वो हम फिर आपको बताएंगे। इसमें हम क्या करेंगे, इसमें हम मालूम करेंगे I one I two I three, ऐसे मालूम करेंगे। आई अलग अलग मालूम करके और उस आई को हम इकट्ठा भी करेंगे। हमें ये बातें याद रखनी हैं। अब आप ये फिगर याद रखेंगी, फिगर किस तरह बनेगी ये आपको याद होना चाहिए, और फिगर में कौन कौन सी चीज़ें आएंगी ये आपको याद होना चाहिए। ये वाली फिगर और ये वाली फिगर आपको याद होनी चाहिए। आपके पास जो हमने नोट्स दे रखे हैं उन नोट्स में भी है और हमने इन नोट्स में भी लिख दिया है। आप यहाँ से देख के लिखें तो भी आपकी मर्ज़ी है और आप यहाँ से देख के लिखें तो भी आपकी मर्ज़ी है। बस इतना याद रखना है, फिगर याद करेंगी कौन सी चीज़ किस में है क्वांटिटी, तो आप प्रॉब्लम कर पाएंगी, वरना प्रॉब्लम आपको समझ ही नहीं आएगा। और ये तमाम प्रॉब्लम Ohm's Law पर हैं, V is equal I R, और ये पेपर में मस्ट है, समझ लें। इसे अच्छे से याद करना है, लिख लिख के देखना है, कम से कम तीन मरतबा लिख के देखें, फिगर बार बार बना के देखनी है। चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट्स करने हैं और अपनी फ्रेंड्स को भी शेयर कर दें ताकि वो भी इसमें से पढ़ लें और आपको भी नेकी मिल जाए, सवाब मिल जाए। ओके डियर, अल्लाह हाफिज़।